इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं BB News. अभी अभी मुंबई के बायकुला से एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। मुंबई के बायकुला इलाके में स्थित आठ मंजिला GST भवन की सबसे ऊपरी मंजिल पर सोमवार सुबह भीषण आग लग गई। आग बुझाने के लिए पंद्रह दमकल गाड़ियों को लगाया गया और फिर भी ऊपरी दो मंजिलों से घना धुआं निकल रहा है। बीएमसी डिजास्टर कंट्रोल ने कहा है कि अब तक इस घटना में किसी के हताहत होने की कोई सूचना नहीं है। आग लगने का कारण शाॅर्ट सर्किट बताया जा रहा है और बिल्डिंग में कई लोग फंसे भी बताए जा रहे हैं। उन्हें बाहर निकालने की कोशिश की जा रही है और Byculla फायर ब्रिगेड के अनुसार उन्हें दोपहर के बारह बजकर अड़तालीस मिनट पर आग लगने की सूचना मिली है। मौके पर करीब पंद्रह वाटर टैंकर और पांच फायर इंजन को रवाना किया गया। दमकल विभाग ने बताया है कि ये लेवल-3 की आग है और डिप्टी CM Ajit Pawar इमारत में राकापा की बैठक में मौजूद थे। दरअसल जिस मंजिल पर आग लगी है वहां जीएसटी दफ्तर का सर्वर रूम था और इसी GST भवन के सर्वर रूम में आग लगी है। तो दोस्तों, इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इसी तरह की न्यूज और अपडेट पाने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।